आज हम जानेंगे Bihar की एक ऐसी हस्ती के बारे में जिन्होंने विपरीत धार में चलते हुए देश में एक अलग मुकाम हासिल किया है। नमस्कार, मेरा नाम रत्नसेन भारती है। आज हम जानेंगे gopal singh nepali के बारे में। gopal singh nepali का जन्म 11 अगस्त 1911 को Bihar के पश्चिम चंपारण के बेतिया में हुआ था। उनका मूल नाम गोपाल बहादुर सिंह था और वे हिंदी एवं नेपाली के प्रसिद्ध कवि थे, एक पत्रकार भी थे। इन्होंने पत्रकारिता के क्षेत्र में काम करते हुए Ratlam Times, Chitrapat, Sudha एवं Yogi जैसी पत्रिकाओं का संपादन किया था। 1933 में उनका पहला काव्य संग्रह उमंग प्रकाशित हुआ था। उसके बाद पंछी, रागनी, नवीन और हिमालय ने पुकारा इनके काव्य संग्रह प्रकाशित हुए। gopal singh nepali ने देश प्रेम, प्रकृति प्रेम तथा मानवीय भावनाओं का सुंदर चित्रण किया है। उन्हें गीतों का राजकुमार भी कहा जाता है। नेपाली ने तकरीबन 4 दर्जन फिल्मों में गीत गाए और उसकी रचना की है। उन्होंने हिमालय films और नेपाली पिक्चर्स की स्थापना की। उन्होंने निर्माता निर्देशक के तौर पर भी काम किया, जिसका नाम है नजराना, सनसनी और खुशबू। साहित्य की लगभग सभी विधाओं में पारंगत नेपाली की पहली कविता भारत गगन के जगमग सितारे, यह 1930 में रामवृक्ष बेनीपुरी द्वारा संपादित बाल पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। युवा अवस्था में नेपाली जी के गीतों की लोकप्रियता से प्रभावित होकर उन्हें आदर से लोग कवि सम्मेलनों में बुलाया करते थे। उस दौरान एक कवि सम्मेलन में राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर ने उनके एक गीत को सुनकर गदगद हो गए और वह गीत था सुनहरी सुबह नेपाली की ढलती शाम, बंगाल की कर दे फीका रंग चुनरी की दोहरी नैनीताल की। क्या दरस परस की बात यहाँ, यहाँ पत्थर में भगवान है, यहाँ मेरा हिंदुस्तान है, यह मेरा हिंदुस्तान है। नेपाली जी को गीतों के उस दौर में खूब धूम मची थी, लेकिन उनकी माली हालत खराब थी। वो चाहते तो Nepal में उनके लिए सम्मानजनक व्यवस्था हो सकती थी, क्योंकि उनकी पत्नी Nepal के राजपुरोहित के परिवार से ताल्लुक रखती थी, लेकिन उन्होंने बेतिया में ही रहने का निश्चय किया। साल 1944 में मुंबई में उनकी मुलाकात फिल्मिस्तान के मालिक तुलाराम जालान से हुई। उन्होंने नेपाली को 200 रुपये प्रति माह पर गीतकार के रूप में 4 साल के लिए अनुबंध पर रख लिया। फिल्मिस्तान के बैनर तले बनी ऐतिहासिक फिल्म मजदूर के लिए नेपाली ने सर्वप्रथम गीत लिखे थे। फिल्मों के बतौर गीतकार नेपाली ने 1944 में से उन्नीस सौ बासठ तक गीत लेखन करते हुए इस दौरान उन्होंने 60 से अधिक फिल्मों में लगभग 400 से अधिक गीत लिखे। दिलचस्प बात यह है कि इनमें से अधिकतर गीतों के धुन वे खुद ही बनाए थे। नेपाली जी को जीते जी वह सम्मान नहीं मिला जिसका वे हकदार थे। उन्होंने अपने इस दुख को अपनी कविता में उतार दिया और वो कविता इस प्रकार थी: अफसोस नहीं हमको जीवन में कुछ न कर सके, झोलियां किसी की भर न सके, संताप किसी का हर न सके, अपने प्रति सच्चा रहने का जीवन भर हमने यत्न किया, देखा देखी हम जी न सके, देखा देखी हम मर न सके। 17 अप्रैल उन्नीस को अपने जीवन के अंतिम कवि सम्मेलन में कविता पाठ करके लौटते समय Bihar के भागलपुर रेलवे स्टेशन पर gopal singh nepali का अचानक निधन हो गया। gopal singh nepali आज भले ही हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उनकी कविताएं आज भी पत्रकारों और रचनाकारों के लिए प्रेरणा स्रोत बनती है। ऐसे ही जीवंत हस्तियों के बारे में जानने के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।